आठ सौ सतहत्तर दशमलव आठ तीन करोड़ की सात सौ पचपन परियोजनाओं की सौगात दी। सीएम ने पांच सौ नौ दशमलव पांच पांच करोड़ की चार सौ नौ परियोजनाओं का लोकार्पण और तीन सौ अड़सठ दशमलव दो आठ करोड़ की तीन सौ छियालीस परियोजनाओं का शिलान्यास किया। मुख्यमंत्री का यह दौरा नगर निकाय चुनाव की तैयारियों का शंखनाद भी माना जा रहा है। बीजेपी के प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन में नगर निगम क्षेत्र, सभी नगर पालिका क्षेत्र और सभी नगर पंचायत क्षेत्र के डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, अधिवक्ता, साहित्यकार, उद्यमियों समेत करीब बारह हजार लोग मौजूद रहे।
देश की पहली रैपिड रेल अगले वर्ष प्रारंभ होने जा रही है और गाजियाबाद से होकर के जा रही है। गाजियाबाद के पास अपना एयरपोर्ट है, बेहतरीन कनेक्टिविटी है और आज इसी व्यवस्था को आगे बढ़ाने के लिए मैं स्वयं अपने जनप्रतिनिधियों के साथ में आठ सौ अठहत्तर करोड़ रुपए की परियोजनाओं का सौगात गाजियाबाद वासियों का अभिनंदन करता हूं। दो हज़ार सत्रह के पहले उत्तर प्रदेश और पश्चिमी उत्तर प्रदेश की क्या स्थिति थी। यहां पर कुछ चंद अपराधी, पेशेवर माफिया संगठित अपराधों का संचालन करते थे, आम जन का जीना हराम करते थे, व्यापारियों को व्यापार करने से रोकते थे, गुंडा टैक्स मांगते थे, कोई उद्यमी प्रदेश में निवेश नहीं करना चाहता था और कोई भी बहन और बेटी अपने आप को प्रदेश के अंदर सुरक्षित नहीं महसूस कर रही थी। लेकिन भाइयों बहनों, दो हज़ार सत्रह में आपने प्रधानमंत्री मोदी जी के आह्वान पर भारतीय जनता पार्टी को अपना आशीर्वाद दिया और आशीर्वाद देने का परिणाम आप सबके सामने है। आज अपराधी प्रदेश छोड़ करके प्लान कर रहा है।
ग्रेटर नोएडा में यूनेस्को इंडिया हैकाथॉन का सीएम योगी ने उद्घाटन किया। कार्यक्रम की शुरुआत बी एस एफ के बैंड की धुनों से हुई और इसके साथ तेईस अफ्रीकी देशों से आए छात्रों ने अपने अपने देश का झंडा लेकर मार्च निकाला। इस दौरान सीएम योगी ने कहा कि भारत और अफ्रीका के रिश्ते संबंधों की एक अद्भुत मिसाल है।
यूनेस्को भारत अफ्रीका हैकेथॉन के पहले संस्करण का आज शुभारंभ हो रहा है। छत्तीस घंटे के इस हैकेथॉन का आयोजन आज से पच्चीस नवंबर तक किया जा रहा है। इस हैकेथॉन में प्रतिभाग करने के लिए बाईस देशों के चार सौ से अधिक छात्र छात्राएं और प्रतिनिधि यहां पर उपस्थित हुए हैं।
आप सभी छात्र छात्राएं भारत के छात्र छात्राओं के साथ मिलकर अलग अलग टीमों के माध्यम से विभिन्न प्रॉब्लम स्टेटमेंट्स पर नौनुमाइशी समाधान बनाने का प्रयास अगले तीन दिन तक करेंगे।
यूनेस्को अफ्रीका इंडिया हैकाथन का आगाज हो चुका है। तस्वीरें देखिए, जो तमाम वो लोग हैं जो अलग अलग देश से यहाँ पर पार्टिसिपेट करने आए हैं। इस कार्यक्रम में जो तेईस तेईस अलग अलग देश हैं उनके स्टूडेंट पार्टिसिपेट करेंगे, इंडिया के स्टूडेंट भी पार्टिसिपेट करेंगे। और सीएम योगी के पहुंचने के बाद तमाम जितने भी देश इस कार्यक्रम में पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो सीएम योगी के सामने अपने अपने देश के झंडों के साथ, बैनर के साथ लगातार परेड कर रहे हैं। आप देख सकते हैं तस्वीरों में सीएम योगी यहाँ पर बैठे हुए हैं और सीएम योगी के सामने तमाम जो भी देश यहाँ से विदेशी देशों से आने वाले स्टूडेंट हैं वो अपने देश का झंडा लेकर इस कार्यक्रम का आगाज कर चुके हैं। सीएम योगी के आने के बाद इसकी शुरुआत हो चुकी है। दूसरी तरफ अगर बात करें तो बी एस एफ को यहाँ पर बैंड के लिए बुलाया गया है और ये बी एस एफ की जो बटालियन है यहाँ पर अलग अलग धुन बजाकर बैंड बजा रही है और कार्यक्रम को पूरी तरीके से रंगारंग यहाँ पर बनाया जा रहा है। ये हैकाथन आज से शुरू होकर छत्तीस घंटे तक लगातार चलेगा और छत्तीस घंटे के इस कार्यक्रम के बाद विजेता घोषित किए जाएंगे। फिलहाल कार्यक्रम का आगाज शुरू हो चुका है। वीडियो जर्नलिस्ट संदीप लोहिया के साथ Amit Chaudhary, news state, Greater Noida.
बड़ी खबर ग्रेटर नोएडा से, निकाय चुनाव से पहले समाजवादी पार्टी को झटका लगा है। तो बड़ी खबर आपको इस वक्त की बता रहे हैं, समाजवादी पार्टी के कद्दावर नेता भूपेंद्र सिंघल ने ज्वाइन की बीजेपी। तो ग्रेटर नोएडा से बड़ी खबर, निकाय चुनाव से पहले समाजवादी पार्टी को झटका लगा है। समाजवादी पार्टी के कद्दावर नेता भूपेंद्र सिंघल ने बीजेपी ज्वाइन की। भूपेंद्र सिंघल की पत्नी भी बीजेपी में शामिल। व्यापार मंडल दादरी के अध्यक्ष हैं भूपेंद्र सिंघल। सांसद महेश शर्मा की मौजूदगी में शामिल हुए भूपेंद्र सिंघल। तो बड़ी खबर आपको इस वक्त की ग्रेटर नोएडा से बता रहे हैं। मैनपुरी की जंग जैसे जैसे करीब आ रही है, दोनों प्रमुख पार्टियां इस सीट पर जीत का परचम लहराने के लिए हर तरह की कवायद में जुटी है। बीजेपी विकास के साथ जाति गणित को साधती नजर आ रही है, जबकि विरासत के नाम पर मैनपुरी प्रत्याशी डिंपल यादव घर घर जाकर वोट मांग रही हैं।
मैनपुरी में एस पी लगातार मेहनत करती नजर आ रही है। खुद यादव कुनबे की बहू प्रत्याशी डिंपल यादव घर घर कवर कर रही हैं, नेताजी के नाम पर वोट मांग रही हैं।
ये पहला चुनाव है जब नेताजी हमारे साथ नहीं है और मेरा को पूरा भरोसा है, मुझे उनको सच्ची श्रद्धांजलि देने का काम करेंगे।
दरअसल विकास के एजेंडे से ज्यादा समाजवादी पार्टी को सहानुभूति वाले वोट पर यकीन है।
तस्वीर देख सकते हैं कि जो सपा के कार्यकर्ता हैं यहाँ पर फल और मिठाइयां लेकर पहुंचे हुए हैं लोगों को बांटने के लिए, क्योंकि देखा जाए तो मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद चूंकि मैनपुरी का चुनाव भी होना है और उस पर सबकी नजर टिकी हुई है। हालांकि अगर हम बात करें तो समाजवादी पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं, आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि सपा दफ्तर के बाहर मौजूद हैं और यहाँ पर फल और मिठाई बांटने की तैयारी चल रही है।
मैनपुरी के रण में बी जे पी भी पीछे नहीं रहना चाहती। इसी वजह से जातीय गणित पर बी जे पी ने काम करना शुरू कर दिया है।
भाजपा सपा के सबसे मजबूत गढ़ को ध्वस्त करने की तैयारियों में जुटी हुई है। भारतीय जनता पार्टी मैनपुरी चुनाव को लेकर एक खास रणनीति के तहत आगे बढ़ रही है। भाजपा की कोशिश है कि गैर यादव वोटरों को साधा जाए और इसीलिए भारतीय जनता पार्टी ने करीब पांच मंत्रियों को ये जिम्मेदारी दी है जो अलग अलग जातियों से आते हैं कि वे वहां पर यानी कि मैनपुरी लोकसभा क्षेत्र में अपनी अपनी जाति के वोटरों को साधने में कोई कसर ना छोड़े।
बी जे पी के प्रत्याशी रघुराज शाक्य ने भी खुद को मुलायम सिंह यादव का शिष्य बताते हुए नामांकन दाखिल किया था। शाक्य ने यह भी दावा किया था कि विरासत पर पुत्र का नहीं शिष्य का अधिकार होता है।
नेताजी का आशीर्वाद लेके आया और समाधि से निकल रहा था, नेताजी का आशीर्वाद आए, निकल रहे थे, बड़े नेता थे और उनका आशीर्वाद लेके आए।
मुलायम सिंह यादव जी का हमारा नेतृत्व भी सम्मान करता था, पार्टी भी सम्मान करती थी, इसलिए उनके खिलाफ प्रचार नहीं करते। निश्चित तौर से श्री रघुराज शाक्य जी, आप विश्वास रखिए कि आठ दिसंबर को जब ई वी एम मशीन खुलेगी तो कमल का फूल ही खिला नजर आएगा।
दावे बेशक विकास के नाम पर वोट मांगने का किया जा रहा हो, लेकिन इस उपचुनाव में कोई और मुद्दा है ही नहीं। सिर्फ मुलायम के नाम पर चुनाव लड़ा जा रहा है। मुलायम की सियासी विरासत ही यहां सबसे बड़ा मुद्दा है। Team news state.
Mainpuri Lok Sabha seat पर उपचुनाव में जीत तय करने के लिए बी जे पी लगातार जमीनी स्तर पर काम करने में जुट गई है। इस बीच बी जे पी प्रत्याशी रघुराज सिंह शाह के घर घर जाकर वोट मांगते हुए नजर आ रहे हैं। उपचुनाव में रघुराज शाह के का एस पी अध्यक्ष अखिलेश यादव की पत्नी डिंपल यादव से मुकाबला है।
कार्यकर्ता देखिए, कार्यकर्ता हमारे साथ, सभी जनता हमारे साथ, मन को ठेस है। वो जानते हैं कि रघुराज शाक्य ने कभी बदले की भावना से काम नहीं किया। रघुराज शाक्य ने जिसके दरवाजे जो पहुंचा उसके हमें उसकी मदद करने का काम किया। जो हमारे दरवाजे पर निमंत्रण कार्ड डाल गया है उसके दरवाजे पहुंचने का काम किया। एक एक दिन रघुराज शाक्य ने तीस तीस निमंत्रण किए, चाहे किसी की डेथ हुई हो, खत्म हुए, उनके दरवाजे पहुंचा, किसी सुख दुख में जाने का काम किया। तो तभी तो निर्णय मिला। पहली बार चौरासी हजार से दोबारा दो लाख से जीते। इटावा का इतिहास भी रघुराज शाक्य ने बदलने का काम किया है और मैनपुरी का भी इतिहास रघुराज शाक्य बदलने जा रहा है।
मैनपुरी पहुंचे अखिलेश यादव श्री कृष्णानंद आश्रम में आयोजित श्रद्धांजलि सभा में शामिल हुए। अखिलेश यादव ने भंडारे का प्रसाद ग्रहण किया। मैनपुरी उपचुनाव पर अखिलेश यादव ने कहा कि मैनपुरी की जनता का सीधा संपर्क और रिश्ता नेताजी से था। यहां की जनता ने जो विकास देखा है, जो पहचान नेताजी ने बनाई है, उसका परिणाम आठ दिसंबर को दिखाई देगा।
हमें उम्मीद है मैनपुरी की जनता का सीधा सीधा संपर्क और सीधा सीधा एक रिश्ता जो था वो नेताजी से था और मुझे उम्मीद है कि मैनपुरी की जनता ने जो विकास देखा है, मैनपुरी के ही जो पहचान नेताजी ने बनाई, उसका परिणाम आपको पांच तारीख के बाद आठ तारीख को जब वोट खुलेंगे दिखाई देगा।
रामपुर में आजम खां के करीबी फसाद अली शानू के बीजेपी में शामिल होने पर आजम खां ने पत्रकारों के सवालों का जवाब दिया। उन्होंने कहा कि अब बोलने के लिए कुछ बचा ही नहीं है। वहीं रामपुर से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार आसिम रजा ने कहा कि कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि यह चुनाव आजम खां का चुनाव है।
भाई कोई असर नहीं पड़ता है। ये आजम खान साहब का शहर है, आजम खान साहब का चुनाव है, आजम खान साहब की सीट है। लोगों के दिलों में आजम खान साहब की मोहब्बत है। हमेशा लोगों ने आजम खान साहब की मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से दिया है। रामपुर में जो कराया है, जो तब्दीली आई है, लोग देख रहे हैं। आजम खान दस बार यहाँ से चुने जा चुके हैं, ग्यारहवीं बार भी वही चुने जाएंगे।